Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS। और CSAT की आज की क्लास के अंदर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ ratio and proportion. Okay, ratio एक ऐसा कंसेप्ट है जो कि हर टॉपिक में यूज होता है। अर्थमेटिक के ये मान के चलो आपकी जितने भी टॉपिक है ना अर्थमेटिक से रिलेटेड, तो सभी के अंदर रेशियो का कंसेप्ट आ ही जाता है, कहीं ना कहीं रेशियो का कंसेप्ट बीच में आ ही जाता है। तो रेशियो का कंसेप्ट क्लियर होना बिल्कुल जरूरी है सभी के लिए। तो देखिए कुछ क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन के साथ साथ में मैं आप लोगों के कंसेप्ट्स भी क्लियर करवाती हुई चलूंगी। तो स्टार्ट कर रहे हैं, देखिए हाँ जी, फर्स्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। इजी से शुरू इसलिए कर रही हूँ सो that कि कंसेप्ट जो है मेनली वो आप लोगों का क्लियर हो जाए। तो अब देखो जहाँ पे एक क्वेश्चन है आपके पास में, कह रहा है कि एक स्कूल के अंदर in a school the ratio boys and girl is four ratio five. तो सबसे पहले जो ये वाली लाइन है अपने पास में, कौन सी रेशियो बॉयज एंड गर्ल्स, तो बॉयज एंड गर्ल्स की रेशियो है हमारे पास में इतनी, कितनी है, फोर रेशियो फाइव। तो यहाँ से जो मेन पॉइंट हमें मिल रहा है, जो मैं रेशियो, पहले मैं रेशियो समझा रही हूँ, क्वेश्चन इजी है, I think answer आ भी गया होगा एक आध स्टूडेंट्स का, ठीक है। तो बट एक बार कंसेप्ट को समझो। तो रेशियो क्या कहती है, इसका मीनिंग ये नहीं है कि भाई चार बॉयज है और पांच गर्ल्स है, नहीं, इसका मीनिंग ये बिल्कुल भी नहीं है। इसका मीनिंग ये है कि कोई एक ऐसा कांस्टेंट है जो इसके साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है और इसके साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है, सेम कांस्टेंट, और उससे आपके पास में एग्जैक्ट वैल्यू निकल के आएगी। समझ आ रही? That means what कि हम ये कह सकते हैं कि बॉयज कितने हैं, फोर के बॉयज है, के एक कांस्टेंट ले रही हूँ मैं, ठीक है, और फाइव के गर्ल्स है। इसका मीनिंग ये है। पहले तो ये पॉइंट ध्यान से समझ लो आप, ठीक है। अब कहीं पे भी अगर कोई भी वैल्यू आपके पास में गिवन है, अगर आपके पास क्वेश्चन में गिवन है कि हाँ जी बॉयज चार सौ हैं, तो उसका मतलब क्या हो गया कि ये वैल्यू इस क्वेश्चन में नहीं है, बट मान लीजिए मैं कहती हूँ कि बॉयज कितने हैं मेरे पास में, फोर हंड्रेड बॉयज है। That means what कि ये जो वैल्यू है ये फोर हंड्रेड के इक्विवेलेंट है। ओके, तो फोर के की वैल्यू अगर फोर हंड्रेड के इक्विवेलेंट है, that means कि जो के है, के की वैल्यू क्या होगी, हंड्रेड, हंड्रेड है तो ये कितना हो गया, पाँच सौ हो गया। समझ रहे हो बात को? तो अब यहाँ पे इसी तरह से अगर आपके पास में टोटल गिवन है, टोटल गिवन है, तो यहाँ से अगर हम टोटल लें कि भाई फोर के और फाइव के, नाइन के हो गया, नाइन के, और अगर आपके पास में टोटल गिवन है तो उसको आप टोटल के इक्विवेलेंट पुट करोगे तो उससे आपके पास कांस्टेंट की वैल्यू आ जाएगी। डन। तो वो जो कांस्टेंट है उस कांस्टेंट को आप यूज कर सकते हो कि अब क्वेश्चन आ जाता है, हाँ जी what is difference between boys and girls, ठीक है, how many boys are there, how many girls are there, total are given, total is already given in the question, in that case you can find all these things. Okay, अब जो दूसरा पॉइंट है, दूसरा पॉइंट ये है कि अगर आपके पास में रेशियो में वैल्यूज गिवन है तो उसको आप फ्रैक्शन की फॉर्म में भी लिख सकते हो। मीन्स कि अगर आपके पास बॉयज और गर्ल्स गिवन है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, भाई बॉयज और गर्ल्स गिवन है तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो four K divided by five K.
इसका मीनिंग ये होता है। देखो रेशियो का मीनिंग क्या है कि वो आपका एक, अ, फ्रैक्शनल वैल्यू है। देखो के से के कैंसिल आउट हो गया, क्या आ गया, फोर बाई फाइव आ गया। Four by five that means कि रेशियो है बॉयज और गर्ल्स की फोर रेशियो फाइव। डन। हाँ जी, पूरी वीडियो देखनी है। अभी एक बार छोटा सा कंसेप्ट बता रही हूँ, उसके बाद में क्वेश्चन ही डिस्कस करने सभी। ओके, तो ये वाला पॉइंट क्लियर हो गया। अब आते हैं हम क्वेश्चन की तरफ, एक बार दोबारा क्वेश्चन रीड करते हैं। आई होप ये कंसेप्ट सभी को समझ आ गया कि फ्रैक्शन की फॉर्म में आप लिख सकते हो, ठीक है। और दूसरा जो रेशियो में जो वैल्यू गिवन है that is not the exact value, उसके साथ किसी ना किसी कांस्टेंट को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो एग्जैक्ट वैल्यू निकल के आएगी। ओके, अब देखते हैं क्वेश्चन पढ़ते हैं। जैसे कि यहाँ पे अपने पास में क्वेश्चन है, क्या है question? In a school the ratio boys and girl is four ratio five when hundred girls leaves the school. अगर हंड्रेड गर्ल्स स्कूल लीव कर देती, लीव मीन्स छोड़ के चली गई, then the ratio become six ratio seven. तो रेशियो क्या बन गई, सिक्स रेशियो सेवन बन गई है, ठीक है। तो how many boys are there in the school, तो स्कूल के अंदर कितने बॉयज हैं, ये क्वेश्चन है। अब देखो अगर अपने पास में, अभी मैंने आप लोगों को बताया कि अगर आपके पास में बॉयज और गर्ल्स की रेशियो गिवन है, दैट मीन्स व्हाट कि आपके उसको फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो। तो बॉयज और गर्ल्स को अगर मैं देखूं तो यहाँ पे क्या है बेटा, फोर के, और इसको मैंने लिखा फाइव के, सेम वही है, डन। अब उसने क्या कहा, हंड्रेड गर्ल्स चली गई हैं, लीव, दैट मीन्स कि गर्ल्स, देखो ये बॉयज है ये गर्ल्स, तो जो यहाँ पे जो भी दिया हुआ है, अगर आपके क्वेश्चन में आ जाता है कुछ, अ, वैल्यूज ऐड हो रही है या सब्ट्रैक्ट हो रही है, कुछ भी इस तरह का आता है, तो आप उसके अंदर से उसको माइनस करोगे। फाइव में से हंड्रेड नहीं माइनस करोगे, कांस्टेंट के साथ में माइनस करोगे। ओके, तो कह रहा है कि जो नई रेशियो बन रही है वो कितनी बन रही है, सिक्स बाई सेवन बन रही है। <coughs> ओके, ये छोटा सा पॉइंट यहाँ पे गिवन है। क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, वैल्यू आ जाएगी, ये हो गया सात चौके अट्ठाईस, तो टू के की वैल्यू आ गई आपके पास six hundred, K is equal to three hundred. अब यहाँ पे देखो के की वैल्यू आ गई हमारे पास three hundred, and what is the question, question is how many boys are there, and we know that boys are four K, four K की वैल्यू कितनी है आपके पास थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड के साथ हमने मल्टीप्लाई किया and you will get twelve hundred. That means कि बॉयज कितने आ गए आपके पास twelve hundred. So B will be the correct answer. बताइए कोई डाउट आ रहा है इसमें माइनर सा? बिल्कुल सिंपल था, सिंपल था। इसी तरह के इजी क्वेश्चंस आते हैं, बट थोड़ा सा कंसेप्ट समझना है। अगर ये छोटा सा पॉइंट क्लियर है देन इजीली कर सकते हो आप। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करें फिर। हाँ जी, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, if two numbers are in ratio two ratio three, दो नंबर है किस रेशियो में, टू रेशियो थ्री के अंदर है। If fifteen is added to both, अब यहाँ पे क्या कह रहा है, दोनों में फिफ्टीन ऐड करना है, बोथ, बोथ मीन्स दोनों नंबर्स के अंदर आपको फिफ्टीन ऐड करना है, then the ratio becomes eleven ratio fourteen, find the greater number. ये एक कंसेप्ट है, ध्यान से समझेंगे। इसके अंदर क्या है कि जब भी आपके पास में क्वेश्चन आता है कि दोनों वैल्यूज के अंदर कुछ प्लस हो रहा है या फिर माइनस हो रहा है, तो उस केस में आप इसको डायरेक्टली कर सकते हो। मैं दोनों बताऊंगी। देखिए एक तो अभी मैंने आपको मेथड बताया कि इसको क्या लिख सकते हैं आप, रेशियो को फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख सकते हो। तो मेरे पास में दो नंबर है, मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ, ये हो गया मेरे पास टू एक्स, ये हो गया थ्री एक्स, कोई इश्यू। के ले लो, एक्स ले लो, एन ले लो, ए ले लो, जो आपको वेरिएबल अच्छा लगता है वो आप यूज कर सकते हो, ठीक है। अब सभी के अंदर, दोनों के अंदर उसने क्या कहा, फिफ्टीन ऐड कर दिया, फिफ्टीन ऐड कर दिया, तो नई रेशियो क्या बन रही है, इलेवन रेशियो फोर्टीन बन रही। सिंपल सोल्व करेंगे, ये हो गया आपके पास ट्वेंटी एट एक्स, ये हो गया आपके पास में two hundred and ten is equal to, ये हो गया आपके पास thirty three x plus one sixty five. Done. ये इधर आ गया आपका, ये हो गया सेवन एक्स, सेवन एक्स, और ये अपने पास में वैल्यू हो जाएगी बेटा five and this is four, okay four आएगा। आ, ये हो गया आपके पास में five four and this is, बस इतना ही आएगा। हाँ जी, अब देखिए अपने पास में वैल्यू कितनी आ गई, x की वैल्यू आ गई यहाँ से। हाँ जी देखिए ये बेटा यहाँ पे अपने पास में सात कैसे आ जाएगा, फाइव आएगा ना, thirty three minus twenty eight, thirty three minus twenty eight ही हो गया आपके पास फाइव एक्स, और एक्स की वैल्यू आ गई हमारे पास नाइन। ओके, अब एक्स की वैल्यू है नाइन, अब कह रहा है कि बताओ ग्रेटर नंबर कौन सा है, तो ग्रेटर नंबर यहाँ पे कौन सा है, ग्रेटर नंबर, नंबर क्या थे हमारे पास में two x and three x, तो ग्रेटर नंबर कौन सा होगा three x, three x that means three into nine that means twenty seven. Okay, कितना आंसर आ गया आपके पास, ट्वेंटी सेवन आ गया। डन। अब दूसरा मेथड बताती हूँ, ट्रिक बता रही हूँ मैं आप लोगों को। देखो जब भी इस तरह से आपके पास में क्वेश्चन आता है कि एक पर्टिकुलर रेशियो है और उस रेशियो के अंदर दोनों वैल्यूज के अंदर आप कुछ भी ऐड कर रहे हो या फिर सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है, सेम वैल्यू ऐड कर रहे हो, सेम वैल्यू सब्ट्रैक्ट कर रहे हो और एक न्यू रेशियो आपको मिल रही है, तो उस केस में आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हो। देखो करना क्या है, पुरानी रेशियो कितनी है अपने पास में, टू रेशियो थ्री, ये फर्स्ट नंबर है बेटा, ये सेकंड नंबर है, यही है। अब इसमें कितना ऐड करना है, फिफ्टीन ऐड कर रहे हैं, तो नई रेशियो क्या बन रही है आपके पास, इलेवन रेशियो फोर्टीन बन रही है, इलेवन रेशियो फोर्टीन बन रही है, यही है। अब ट्रिक क्या कहती है कि हाँ जी बिगर नंबर फाइंड आउट करना, तो इस रेशियो में से बिगर नंबर कौन सा है, ये थ्री है, तो बिगर नंबर कौन सा आ जाएगा आपके पास में, थ्री, ये लेंगे इनटू जो भी आप प्लस माइनस कर रहे हो, जो भी आप प्लस माइनस कर रहे हो, माइनस प्लस माइनस कितना कर रहे हैं यहाँ पे, हम फिफ्टीन ऐड कर रहे हैं, into fifteen into difference between the new ratio, difference between the new ratio, नई रेशियो क्या कहा है उसने, eleven ratio fourteen, eleven ratio fourteen, बड़ी में छोटी वैल्यू को माइनस किया, कितना आ गया three, divided by cross multiplication difference, cross multiplication difference देखो थर्टी थ्री माइनस ट्वेंटी एट कितना आ गया आपके पास में फाइव, कितना आ गया ट्वेंटी सेवन। अब देखो यहां से भी अपने पास में आंसर कितना है ट्वेंटी सेवन, यहां से भी कितना आया ट्वेंटी सेवन।
क्लियर? जो आप लोगों को लगे कि इजी है, मेरी कैलकुलेशन कम हो रही है, अब देखो कंपैरेटिवली देखिए तो यहाँ पे अपनी फिर भी कैलकुलेशन हुई है, वहां पे तो कुछ भी कैलकुलेशन नहीं है। डन, तो ये क्लियर है सभी को। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, देखिए क्या, the monthly income of A and B are in ratio three ratio four. ये यूपीएससी का फेवरेट टाइप है, इस टाइप के क्वेश्चंस बार बार आते हैं एग्जाम के अंदर। देखिए क्या, the monthly income of A and B is three ratio four and the ratio of their monthly expenditure is two ratio three. Expenditure का रेशियो कितना है, टू रेशियो थ्री है, और इनकम का रेशियो कितना है, थ्री रेशियो फोर है, ठीक है। Each save four thousand per month, then what is the income of B? B की इनकम यहाँ पे फाइंड आउट करो। अब इस क्वेश्चन को तीन तरीके से करते लोग, तीन तरीके से आप कर सकते हो, आपको जो मेथड बेस्ट लगे वो करें। मेरे अकॉर्डिंग जो अभी मैंने आपको एक मेथड बताया, काफी इजी सा मेथड बताया, ये वाला, ये बेस्ट मेथड है। वैसे मैं आपको तीनों मेथड बताऊंगी सो that कि कंसेप्ट क्लियर हो जाए कि हो क्या रहा है। अब यहाँ पे देखो हो क्या रहा है कि आपके पास में दोनों केसेस में सेविंग कितनी आ रही है, फोर थाउजेंड आ रही है, फोर थाउजेंड सेविंग आ रही है। अगर मैं इनकम में से सेविंग को माइनस कर दूं तो मेरे पास में क्या बचेगा, क्या बचेगा, एक्सपेंडिचर बचेगा, एक्सपेंडिचर बचेगा ना। मेरे पास टोटल जो इनकम है उसमें से अगर मैं अपनी सेविंग को माइनस कर दूं तो क्या बचेगा, एक्सपेंडिचर बचेगा। और ये रेशियो किसकी है, एक्सपेंडिचर की रेशियो है, एक्सपेंडिचर की रेशियो है। दैट मीन्स व्हाट कि अपने पास में ए और बी की इनकम की रेशियो कितनी है, थ्री रेशियो फोर। ये कह रहा है कि हाँ जी फोर थाउजेंड क्या है, सेविंग है, किसकी है, दोनों की। बट ध्यान रखना ये वाली ट्रिक कहाँ पे यूज करोगे, जब दोनों में कुछ ऐड या सब्ट्रैक्ट हो रहा है। अब यहाँ पे एक्सपेंडिचर फाइंड आउट करने के लिए हम सेविंग को माइनस कर रहे हैं, दोनों की सेविंग सेम है तो हमने क्या करा फोर थाउजेंड, ठीक है। और नई रेशियो क्या बन रही है अपने पास में, टू रेशियो थ्री बन रही है। डन। अब देखो हमें फाइंड आउट क्या कर रहा है, कह रहा है what is the income of B, B की इनकम फाइंड आउट करो। अब यहाँ पे देखिए ट्रिक जो मैंने अभी आपको बताई थी, बी की फाइंड आउट करनी है, लेंगे क्या, बी इंटू जो भी आप ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, तो यहाँ पे क्या है हमारे पास four thousand into difference between the new ratio, three से टू गया बेटा one, divided by cross multiplication difference, कितना आ गया, नाइन से एट गया वन, कितना आ गया आपके पास sixteen thousand. Okay, so answer कितना आ जाएगा हमारे पास, sixteen thousand will be the correct answer. Simple. दूसरा मेथड देखिए, दूसरा मेथड क्या कहता है कि देखो अगर मैं कह रही हूँ कि हाँ जी रेशियो जो है इतनी है, ए और बी की इनकम इतनी है, दैट मीन्स कितनी हो गई three x by four x. अब दोनों में से अगर मैं क्या माइनस करूं, सेविंग को माइनस करूं तो क्या आ जाएगा, एक्सपेंडिचर आ जाएगा, माइनस सेविंग फोर थाउजेंड इसमें से माइनस कर दिया और फोर थाउजेंड इसमें से माइनस कर दिया। ये मेथड मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि कई बार ये आ जाता है कि भाई ए की सेविंग थ्री थाउजेंड है, बी की सेविंग फोर थाउजेंड है, उस केस में ये वाला मेथड नहीं यूज कर सकते आप, ये वाला मेथड ही आपको यूज करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो नई रेशियो क्या बन रही है, टू रेशियो थ्री।
यहाँ से हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी, b का कितना कंसीडर किया हमने फोर एक्स, ठीक है, तो आपके पास में वैल्यू आ जाएगी b की, x की वैल्यू आ गई आपके पास में फोर थाउजेंड आएगा बेटा इसके अंदर, तो आपके पास में वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर इंटू फोर थाउजेंड, कितना आ गया सिक्सटीन थाउजेंड। क्लियर? हाँ जी बताओ कोई इसके अंदर डाउट? ठीक है, तीसरा मेथड, तीसरा मेथड, तीसरा मेथड कुछ लोग कहते हैं कि हाँ जी जब मेरी सेविंग कैसे निकल के आएगी, जब मैं जो मेरी इनकम है उसमें से मैं माइनस करूंगी एक्सपेंडिचर को तो क्या निकल के आएगी, सेविंग निकल के आएगी। तो अगर मैं इनकम की बात करूं तो इनकम ए और बी की कितनी लेंगे हम, यहाँ पे इनकम ले लिया हमने three x and four x. इसी तरह से अगर मैं एक्सपेंडिचर की बात करूं तो एक्सपेंडिचर की रेशियो आपके पास में टू रेशियो थ्री क्या आ जाएगी, टू वाई थ्री वाई। तो यहाँ से आपके पास में क्या एक दो इक्वेशन बन के आएगी, क्या कि three x minus two y is equal to four thousand और दूसरी इक्वेशन बन के आएगी बेटा four x minus three y is equal to four thousand. Done. तो इससे आप x की वैल्यू फाइंड आउट करोगे और फिर आपके क्वेश्चन है तो दो, दो इक्वेशन बन जाएंगी, इसको आप सॉल्व करोगे आपका आंसर आ जाएगा। तो ध्यान रखो ये जो मेथड है ये यूज नहीं करना किसी ने भी, ये जस्ट मैं आपको समझाने के लिए एक बार बताया मैंने, ये मेथड नहीं यूज करना है, ठीक है। या तो ये वाला मेथड पिक करो या फिर ये वाला मेथड। ये वाला मेथड मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि अगर आपके क्वेश्चन के अंदर ऐसा आ जाए कि हाँ जी एक की सेविंग फोर थाउजेंड है, ए की सेविंग फोर थाउजेंड है, बी की सेविंग फाइव थाउजेंड है और फिर नई रेशियो ये बन रही है, तो उस केस के अंदर क्या करोगे, एक के अंदर से फोर थाउजेंड माइनस करोगे, एक के अंदर से फाइव थाउजेंड माइनस करोगे। ओके, नेक्स्ट देखिए, हाँ जी next same type of question है बिकॉज ये इंपॉर्टेंट टाइप है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में बार बार रिपीटेडली पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, if the ratio of the income of Pawan and Amar is four ratio three and the ratio of their expenditure is three ratio two, if each person save eighteen eighty nine. अब यहाँ पे देखो दोनों की सेविंग क्या है, सेम है, then find the income of Pawan. अब पवन अमर, अब डायरेक्ट सिर्फ एक मेथड बता रही हूँ मैं आपको, क्या है, इनकम की रेशियो है बेटा फोर रेशियो थ्री, सेविंग कितनी है एटीन एटी नाइन, एक्सपेंडिचर की रेशियो कितनी है three ratio two. Okay, now what we want to find out, Pawan की वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है और पवन की क्या फाइंड आउट करनी है, इनकम फाइंड आउट करनी है। ओके, पवन की इनकम फाइंड आउट करनी है, तो पवन की इनकम फाइंड आउट करनी है तो कितनी आ जाएगी, यहाँ पे हमने देखा पवन कितना आ रहा है four into eighteen eighty nine into difference between the ratio divided by cross multiplication difference. Cross multiplication difference कितना आ गया, ये आ गया वन। देखो ना यहाँ पे ये अगर थ्री थ्री जो नाइन और nine minus eight is equal to one, बस आ गया आपके पास आंसर। कितना आ जाएगा ये, ये हो गया आपके पास में नौ चौके छत्तीस, आठ चौके बत्तीस और तीन पैंतीस, क्लियर? हाँ जी बताओ, डन? कोई इसमें डाउट आ रहा हो? कोई भी डाउट आ रहा? हाँ एक बात और, ये हमारे पास में इनकम आ गई। अगर यहीं पे आपके पास क्वेश्चन होता find the expenditure, find the expenditure of Pawan, फिर कैसे फाइंड आउट करते? देखो अगर आपके पास एक्सपेंडिचर फाइंड आउट करना है तो उस केस में क्या लेते हैं हम, एक्सपेंडिचर को लेते बेटा। ये तो इनकम आ गई, इनकम का तो आई थिंक सभी को क्लियर है, इनकम क्लियर है सभी को, ओके। एक्सपेंडिचर की बात करते हैं। देखो अगर बेटा आ जाता है आपके पास एक्सपेंडिचर ऑफ पवन, क्या आ जाता? एक्सपेंडिचर ऑफ पवन, किसी का भी नाम आ सकता है दोनों में से। अब यहाँ पे मैं पवन का एक्सपेंडिचर फाइंड आउट कर रही हूँ, पवन का एक्सपेंडिचर फाइंड आउट कर रही हूँ, तो देखो ये क्या है हमारे पास में, ये इनकम की रेशियो है, ये एक्सपेंडिचर की रेशियो है, तो जिसकी रेशियो गिवन है ना उसका पॉइंट उठाओ। तो यहाँ से एक्सपेंडिचर में ये आ रहा है अपने पास थ्री, क्या लेते हैं हम थ्री इंटू वैल्यू यही रहेगी into difference between these ratio, means जो फाइंड आउट करना उसके अपोजिट जो दूसरी रेशियो है ना उसका डिफरेंस लोगे। अब यहाँ पे बाई चांस ऐसा है कि दोनों के अंदर डिफरेंस वन आ रहा है, बाई चांस ऐसा है, हर बार नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया into one divided by cross multiplication difference. Clear है? बताओ कोई इसके अंदर डाउट? बिल्कुल। एक्सपेंडिचर निकालना है तो एक्सपेंडिचर की रेशियो लोगे बेटा, ठीक है ना, और डिफरेंस किसका लोगे? इनकम की रेशियो का डिफरेंस लेंगे। अगर इनकम निकालनी है तो एक्सपेंडिचर की रेशियो का डिफरेंस लेंगे। डन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है the salary of A B and C are in ratio one ratio two ratio three. तीन लोगों की सैलरी की रेशियो यहाँ पे गिवन है आपके पास में, कितनी ए बी सी है और रेशियो कितनी one ratio two ratio three. The salary of B and C together is six thousand. B और सी की सैलरी कितनी है? सिक्स थाउजेंड है दोनों की मिला के। Then what is the what percent is the salary of C more than A? तो कह रही ए से सी की कितनी ज्यादा है। तो सबसे पहले मुझे ये पता होना चाहिए कि तीनों की सैलरी कितनी है। पहले हमें अगर ये पता चल जाए कि तीनों की सैलरी कितनी है उसके बाद ही हम फाइंड आउट करेंगे ना मोर लेस। तो, तो आप देखो यहाँ पे तीन लोग हैं, ए बी और सी, रेशियो कितनी है one ratio two ratio three. तो मैंने अभी आप लोगों को क्या बताया कि एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है। दैट मीन्स व्हाट कि ये जो दोनों है, अगर मैं मान के चलो कांस्टेंट लेना, कांस्टेंट से ले लो, डायरेक्टली भी कर सकते हो। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे बेटा अगर मैं कहूँ कि ये है टू यूनिट, ये है थ्री यूनिट, ये है वन यूनिट। अब उसने क्या कहा, बी और सी टुगेदर कितना है, सिक्स थाउजेंड है। बी और सी टुगेदर, दैट मीन्स कि टू यूनिट ये हो गए और थ्री यूनिट ये हो गए, कितने हो गए फाइव यूनिट। जो फाइव यूनिट्स हैं These are equal to six thousand. तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास में, वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, बारह सौ आ गई। अगर ये वैल्यू बारह सौ आ गई है, ठीक है, ये वैल्यू हमारे पास में बारह सौ आ गई है, तो इसकी हमारे पास में कितनी आ गई, बारह सौ। ये हो गया हमारे पास में चौबीस सौ और ये हो गया हमारे पास छत्तीस सौ। इसे इजी मेथड भी बताऊंगी मैं, एक बार कंसेप्ट समझ लो, क्योंकि मेरा आ, हमारा आज रेशियो की क्लास है, परसेंटेज की क्लास नहीं है। अगर ये परसेंटेज की क्लास होती तो मैं इसको दूसरे मेथड से बताती, पर मैं दोनों बताऊंगी आपको, ठीक है। तो ध्यान से समझो, पहले ये वाला समझ लो। ये समझ आ गया तीनों की हमारे पास में, क्योंकि क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि हाँ जी बताओ ए की सैलरी कितनी है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आप ए की सैलरी यहाँ से बता सकते थे। अब बात आ रही है कि हाँ जी बताओ कि सी की सैलरी कितनी ज़्यादा है ए से, इन दोनों को कंपेयर करना है। अब हम यहाँ से देख रहे हैं कि जो सी की सैलरी कितनी ज़्यादा है ए से, कितनी ज़्यादा है, चौबीस सौ ज़्यादा है, छत्तीस सौ माइनस बारह सौ, थर्टी सिक्स हंड्रेड में से ट्वेल्व हंड्रेड को माइनस किया, आपके पास ट्वेंटी फोर हंड्रेड आ गया। अब कंपेयर किससे कर रहा है, मोर देन ए, ए से, that means कि डिवाइडेड बाई ट्वेल्व हंड्रेड इंटू हंड्रेड कितना आ गया, टू हंड्रेड परसेंट। सो आंसर आ गया आपके पास टू हंड्रेड परसेंट। ओके, अब देखो बेटा एक बात ध्यान से समझेंगे बिल्कुल केयरफुली कि जब आपके पास में रेशियो गिवन है या फिर percentage, these are relative values. Okay, तो यहाँ पे जब रेशियो गिवन है तो ये क्या है, रिलेटिव वैल्यू है, रिलेटिव वैल्यू और आपको फाइंड आउट करना है परसेंटेज, तो आपको एग्जैक्ट वैल्यू कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ इसको इतना भी कर सकते थे। अब यहाँ से अगर मैं देखूं सी को और ए को मैं कंपेयर करूँ तो कितने यूनिट्स का फर्क पड़ रहा है, टू यूनिट्स का डिफरेंस आ रहा है, टू यूनिट्स का डिफरेंस आ रहा है, तो कितना ज्यादा है सी ए से, टू यूनिट्स ज्यादा है, ठीक है। अगर यूनिट्स में कंफ्यूजन लगती है आपको कहने में तो आप के लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो ये थ्री के है, ये वन के है, ये थ्री के है, वन के है, तो कितना आ गया टू के। किससे, ए के साथ कंपेयर करना है, वन के इंटू हंड्रेड, कितना आ गया टू हंड्रेड परसेंट। सीधा आंसर आ गया, आपको कैलकुलेट करने की जरूरत थी, देखो कितना सिंपल से कर लिया हमने। तो आंसर कितना आ गया दोनों केसेस में टू हंड्रेड परसेंट। तो ध्यान रखो कि जब आपके पास में रिलेटिव वैल्यूज गिवन होती है और आपको रिलेटिव ही फाइंड आउट करने, मींस कंपैरिजन में परसेंटेज कैलकुलेट करनी है, एग्जैक्ट वैल्यू की मुझे जरूरत नहीं है, तो उस केस में आप डायरेक्टली कर सकते हो, इसकी जरूरत नहीं है। बट यहीं पे अगर मान लो क्वेश्चन आ जाता what is the difference between the salary, what is, या यहाँ पे होता व्हाट, ठीक है ना, यहाँ पे आ जाता by what the salary is of C is more than this, percentage ना होता, परसेंटेज ना होता यहाँ पे मान लो बाई व्हाट, सिंपल इतना आंसर होता, तो क्या आंसर आ जाता है आपके पास, परसेंटेज में नहीं कैलकुलेट करने इतना होता, उस केस के अंदर आपको कैलकुलेट करना पड़ता, तो कितना आंसर आता, ट्वेंटी फोर हंड्रेड आंसर आता। ओके, नेक्स्ट देखिए, देखिए बेटा CSAT के पेपर में अभी टाइम है। जो स्टूडेंट्स, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अभी सोचा है कि हाँ जी यूपीएससी क्लियर करना है इस बार, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही हम क्लियर कर देंगे, तो उनके पास में अभी टाइम है। अभी आप एक बार CSAT के लिए प्रिपेयर कर लो, अभी आप CSAT के लिए प्रिपेयर कर लो, ठीक है, क्योंकि बाद में जीएस का स्ट्रेस ना माइंड पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जीएस का स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। हमें पता है कि हाँ जी CSAT क्वालिफाइंग है, ओनली क्वालिफाइंग नेचर का है CSAT का एग्जाम, बट कई बार केस में क्या होता है, जैसे इस बार ही हुआ है, लोगों का CSAT रह गया है और जीएस उनका क्वालिफाई होने के चांसेस थे कि हाँ जी जीएस का तो हमारा पार्ट क्वालिफाई हो जाएगा, बट CSAT क्वालिफाई नहीं हो पा रहा है। तो बेटा ऐसा नहीं करना है, तो इसको इग्नोर नहीं करना। जो भी स्टूडेंट प्रिपेयर कर रहे थे पहले, अभी आपके पास टाइम है काफ़ी, तो अभी आप क्या कर सकते हो कि CSAT का जो है एक बार पूरे का पूरा सिलेबस कवर कर लो, उसके बाद में जस्ट रिवीजन रह जाएगी, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो बाद में आप रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए कंप्लीट कोर्स भी हम प्रोवाइड करवा रहे हैं आप लोगों को CSAT का, CSAT का कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड कर रहा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है कंप्लीट कोर्स का, वीडियो कोर्स का लिंक अवेलेबल है, आप उसको भी एक बार चेक कर सकते हो, उसको भी आप चेक कर सकते हो। ओके, तो सभी ने एक बार चेक जरूर करना है। जो स्टूडेंट चाहते हैं कि हाँ जी अभी हमारे पास टाइम है, अभी CSAT का पार्ट क्लियर कर लेते हैं, ठीक है, और बाद में तो मुझे पता है कि हाँ जी इस टाइम पे होता क्या है, स्ट्रेस अब एग्जाम पास में होता है ना, उस टाइम पे सारा स्ट्रेस जीएस पे होता है, ठीक है। ये एक ह्यूमन टेंडेंसी है कि हाँ जी जिसके अंदर से हम ये मान के चलते हैं कि हाँ जी ये तो क्वालिफाइंग है, ये तो हो ही जाएगा, ठीक है, इसकी बजाय मैं इस पे ज़्यादा फोकस करूँ, लोग भी सलाह देंगे कि हाँ जी इस पे ज़्यादा दो जीएस, ये तो क्वालिफाई कर ही लोगे। बट जिन स्टूडेंट्स, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं टेंथ क्लास के बाद में उन्होंने बिल्कुल ही मैथ वगैरह सब कुछ छोड़ रखा है, तो उनके लिए बेटा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए अभी टाइम है, आप कंप्लीट कोर्स लेना चाहते हो कंप्लीट कोर्स ले सकते हो। अगर आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक में इशू आ रहा है, आपको जैसे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में इशू आ रहा है, सिर्फ आप क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का भी कोर्स ले सकते हो। सेम वे लॉजिकल रीजनिंग है बेटा, इंग्लिश। ओके, ज़्यादा टाइम नहीं लेते, क्वेश्चन सोल्व करते हैं नेक्स्ट। हाँ जी, ज़्यादा टाइम नहीं लेते, आप भी कहोगे मैम बातें करने लग गए, तो बेटा मेरा मेन ये है कि हाँ जी जब मैं CSAT आपको लोगों को प्रिपेयर करवा रही हूँ तो आप लोगों को गाइड करना भी मेरी ड्यूटी बनती है। ओके, चलो देखिए <clears throat> क्या है, if the ratio of the ages of two friends A and B is in ratio three ratio five. अब एजेस का क्वेश्चन है बट आ रहा है रेशियो के अंदर, तो रेशियो का कंसेप्ट हमें क्लियर होना चाहिए। क्या कह रहे हैं, the ratio of the ages of two friends is in ratio three ratio five and B and C is three ratio five. अब ए बी की रेशियो गिवन है, बी सी की रेशियो गिवन है, and the sum of their ages is one forty seven, then how old is B. B की एज आपको फाइंड आउट करनी है। जब आपके पास में अलग अलग रेशियो गिवन है, ए बी की रेशियो कितनी है थ्री रेशियो फाइव, ठीक है, बी सी की रेशियो कितनी है थ्री रेशियो फाइव, दोनों की रेशियो थ्री रेशियो फाइव है, तो हमें कलेक्टिव रेशियो कैलकुलेट करनी होती है बेटा, सभी की इकट्ठी करनी है। इकट्ठी कैसे करोगे उसको, देखो एक तो सिंपल सा मेथड है, इसको ऐसे ले जाओ, इसको ऐसे ले जाओ, कितना आ गया नाइन, फिफ्टीन एंड ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब इसमें अगर कंफ्यूजन होती है तो देखो मैं आपको दूसरा आसान तरीका बताती हूँ।
ये सबसे आसान है वैसे देखा जाए तो, उल्टा एन बना लिया करो, एन का अपोजिट बना लो, उससे हो जाएगा। क्या करना देखो, यहाँ पे स्पेस बचा हुआ है, यहाँ पे स्पेस बचा हुआ है, इसको इधर फॉरवर्ड कर दो, ठीक है, इधर स्पेस बचा हुआ है, इसको इधर ले आओ, हो गया। अब मल्टीप्लाई कर लो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे आ गया नाइन, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया आ गया फिफ्टीन, इनको मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी फाइव, आगे रेशियो आपके पास में कलेक्टिव रेशियो। अब यहाँ पे क्या करें, sum of the ages is 147, that means कि इन तीनों का सम किसके इक्वल है, 147 के इक्वल है, 147 के इक्वल है। और हमने किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, बी की। तो बी की कैसे करोगे, ये हो गया B divided by total, total इन सबका टोटल करेंगे, ये हो गया फोर्टी, फोर्टी नाइन, ठीक है, फोर्टी नाइन इंटू वन फोर्टी सेवन, नौ तिया सत्ताईस, कितना आ गया आपके पास, फोर्टी फाइव ईयर्स। डन। कंफ्यूज नहीं होना, ऐसे भी कर सकते हो आप, ऐसे भी कर सकते हो, इसको ऐसे भी कर सकते हो। अगर जब भी मैंने आपको क्या बताया था, अगर आपके पास टोटल गिवन है तो ये सारा टोटल के इक्वल होता है, टोटल के इक्वल होता है, तो ये हो गया आपके पास में फोर्टी नाइन, सभी का टोटल करोगे कितना आ गया, फोर्टी नाइन यूनिट्स हो गया, फोर्टी नाइन यूनिट्स। और इसने टोटल कितना का है, वन फोर्टी सेवन का है, वन फोर्टी सेवन, तो वन की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, one forty seven divided by forty nine, three आ गया। अब हमें फाइंड आउट करनी है बी की वैल्यू, तो दैट मीन्स कि फिफ्टीन यूनिट्स, फिफ्टीन यूनिट्स किसके इक्वल हो जाएगी, fifteen into three forty five. Done. Answer कितना आ गया, फोर्टी फाइव। बताइए कोई डाउट आ रहा हो इसमें, कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो, क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, is sum of rupees four twenty seven is divided among A B C, तीन लोगों के बीच में डिवाइड किया। अब यहाँ पे साथ में क्या क्या, that is such that three times of A share and four times of B share, seven times of C share are equal. Find C का शेयर फाइंड आउट करना है, सी का शेयर फाइंड आउट करना है। क्या इक्वल कहा है, तीन लोग हैं, उसने कहा है कि three times of A share, three times of A share is equal to four time of B share is equal to seven times of C share. ये कहा है यहाँ पे, यही बोला गया। अब देखो जब भी इस तरह से वैल्यूज गिवन है तो उस केस में रेशियो कैसे फाइंड आउट करोगे आप, रेशियो कैसे फाइंड आउट करोगे। सबसे पहला पॉइंट है कि टोटल हमारे पास में है, ठीक है, और हमें यहाँ पे इसको रेशियो चाहिए तभी हम कर पाएंगे। तो रेशियो देखो, अगर मैं यहाँ पे ए बी की बात करूँ, दो मेथड है, दो मेथड, एक तो तरीका है कि आप इसका एलसीएम ले लो, एलसीएम ले लो, ठीक है। क्या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि वन बाई थ्री, अगर मैं लूँ तो ए बी सी कितना हो गया, one by three, one by four, one by seven. LCM लेंगे हम, एलसीएम लेंगे, ये कितना आ गया आपके पास में, चार चार तिया बारह, बारह सात चौरासी, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास में तीन दूनी छः, तीन आठ चौबीस, चार से चार दूनी आठ इक्कीस, और ये हो गया सात से सात से। तो रेशियो कितनी आ गई बेटा, ये रेशियो आ गया आपके पास में twenty eight ratio twenty one ratio twelve.
इस तरह से कर सकते हैं। पर अब आप कहोगे मैडम आपने इसको one by three one by four क्यों लिखा, तो वो मैं आपको एक बार बता देती हूँ, क्योंकि कंसेप्ट ताकि आप लोगों का क्लियर हो जाए। देखिए बेटा, अगर मैं कहूँ ये three A is equal to four B, that means what, A by B की वैल्यू कितनी होगी, four by three, that means A to B की रेशियो कितनी आ गई आपके पास में, फोर रेशियो थ्री आ गया, ठीक है। सेम वे अगर इन दोनों को उठाते हैं तो यहाँ पे क्या है, four B is equal to seven C, ठीक है, तो बी की बी बाई सी की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन बाई फोर आ गया। दो रेशियो मिल गई मुझे। अभी कलेक्टिव रेशियो हमने लास्ट क्वेश्चन में फाइंड आउट करी है, कलेक्टिव रेशियो फाइंड आउट कर लेंगे। क्या आ गया हमारे पास, ए बी एंड सी, ठीक है, तो कितना है, ए बी की रेशियो है four ratio three, B C की रेशियो कितनी है, सेवन रेशियो फोर, ठीक है, कितना आ गया, सात चौके अट्ठाईस, ऐसे कर सकते हो ना, या फिर इस थ्री को इधर लिख लेंगे, इसको इधर लिख लो, बात एक ही है। कितना आ गया, ये हो गया सात तिया इक्कीस, चार तिया बारह। क्या कैलकुलेट किया था मैंने, यही तो बताया था अभी। दोनों में से जो आपको बेटर लगता है वो यूज कर लो, डन। अब दूसरा पॉइंट है यहाँ पे कि find the share of C, C का शेयर फाइंड आउट करना, सी का शेयर सी ये है, कितना आ जाएगा twelve divided by sum of all, सभी का टोटल करेंगे, टोटल करेंगे तो वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, यस ये वैल्यू आ गई बेटा अट्ठाईस और बारह हो गए चालीस, चालीस और बीस साठ और एक इकसठ, ठीक है, इतना ही बनेगा, इंटू टोटल, टोटल कितना गिवन है आपके पास में फोर से, ये चला गया सेवन से बारह सात चौरासी, कितना आ गया एट्टी फोर आ गया। सी की वैल्यू कितनी आ गई, एट्टी फोर आ गई। बताओ कोई डाउट इसके अंदर, कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो इसके अंदर, बिल्कुल क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, हाँ जी नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, देखिए क्या है, in a bag the ratio of number of two rupees one rupee and fifty paise coin is three ratio four ratio five. अभी कॉइन वाला जो कंसेप्ट है ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे जो वैल्यूज गिवन होती है दो फॉर्म में गिवन होती है कि जो आपके पास में अमाउंट है ना ये वाली, या तो यहाँ पे गिवन होता है रुपीज के अंदर वैल्यू गिवन है, रुपीज में गिवन वैल्यू है, तो उस केस के अंदर हम क्या करेंगे, जो भी कॉइन्स है उनको रुपी की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। दूसरा नंबर ऑफ कॉइन्स की फॉर्म में हो सकता है, जब नंबर ऑफ कॉइन अगर है तो फिर तो बिल्कुल ईजी है, उसकी रेशियो हमारे पास ऑलरेडी है, आप उसको यूज कर लोगे। बट अगर आपके पास में जो डाटा रुपीज की फॉर्म में है तो आपको उसको पहले रुपीज में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। कैसे, अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, टू रुपीज के कॉइन है और वन रुपीज के कॉइन है और फिफ्टी पैसे के कॉइन है, किस रेशियो में, थ्री फोर एंड फाइव। अब हम ये मान लेते हैं कि भाई अगर थ्री फोर फाइव की रेशियो है तो टोटल अगर हम कॉइन की बात करें तो ये कितने हैं, थ्री के कॉइन है, ये फोर के कॉइन है और ये हमारे पास फाइव के कॉइन है। अब रुपए की अगर मैं बात करूं तो थ्री के कॉइन है दो दो रुपए के, दो दो रुपए के, तो टोटल कितने हो गए, सिक्स के हो गए।
सिक्स के रुपीज बन गए। दूसरे केस में ये फोर के रुपीज ही बनेंगे, और ये कितने रुपए बनेंगे भाई, पचास पैसे के अगर मेरे पास में दो कॉइन होंगे तब एक रुपया बनेगा, दैट मीन्स कि कितने होंगे, फाइव बाई टू के हो गए। क्लियर? अगर ये थी हमारे पास में रेशियो किसकी, कॉइन्स की रेशियो थी, ये हो गया हमारे पास में रुपीज की रेशियो। तो यहाँ से हमारे पास में रुपीज की रेशियो आ जाएगी। के आपको समझाने के लिए मैंने लिखा, आप यूनिट्स का माइंड में रख के और इसको कैंसिल आउट भी कर सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ से अगर मैं रेशियो निकालूं तो रेशियो की तो क्या बनेगी अपने पास में, ये हो गया हमारे पास में ट्वेल्व एट एंड टेन। रेशियो कितने आ गए हमारे पास में, ट्वेल्व एट एंड टेन, टेन नहीं सॉरी फाइव आएगा यहाँ पे बेटा। क्या किया, ये हमारा क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया सभी के साथ में। ओके, अब हमें गिवन क्या है, गिवन क्या है आपके पास में, गिवन है आपके पास में कि टोटल दो सौ पचास रुपए, दो सौ पचास रुपए हमारे पास में, ठीक है। जब दो सौ पचास रुपए है तो यहाँ से मुझे क्या मिल जाएगा, यहाँ से मुझे ये मिल जाएगी वैल्यू। तो अब दो सौ पचास है तो ये देखते हैं हम कि इसकी वैल्यू कितनी हो गई। ये हो गया बारह, बारह और आठ बीस, बीस और पाँच पच्चीस, पच्चीस दैट मीन्स कि ट्वेंटी फाइव के अगर मैं देखूं, ट्वेंटी फाइव यूनिट्स जो है मेरे पास में वो किसके इक्वल है, टू फिफ्टी के। तो वन यूनिट किसके इक्वल होगी मेरे पास में, टेन के इक्वल होगी, टेन रुपीज के इक्वल होगी वन यूनिट। अब यहाँ पे क्वेश्चन है आपके पास में कि बताओ कि एक रुपए के सिक्के कितने हैं, एक रुपए के सिक्के कितने हैं। ये क्या आ गया मेरे पास में, टेन, टेन दैट मीन्स कि मेरे पास में अस्सी रुपए जो हैं वो कितने के हैं, एक एक रुपए के। अगर मैं रुपीज की बात करूं तो मेरे पास में वन वन के कॉइन के कितने रुपए आ गए, टेन इंटू एट, एटी रुपीज आ गए। जब एट्टी रुपीज आ गए तो अगर हम कॉइन की भी बात करते हैं तो यहाँ पे ये कितना आ जाएगा आपके पास में, एट्टी कॉइन्स आ जाएगा, क्योंकि एक रुपए के अंदर तो एक ही कॉइन लगेगा ना। हाँ, अगर यहीं पे अपने पास में ध्यान रखो, अगर यहीं पे हमारे पास में क्वेश्चन में क्या होता कि फिफ्टी पैसे के कितने कॉइन है, तो फिर मैं फिफ्टी के रुपए फाइंड आउट करती, फिफ्टी के रुपए हम फाइंड आउट करते, फिफ्टी के जब हम रुपए फाइंड आउट करते तो हमारे पास में कितने बनते, पचास, पचास तो कॉइन कितने होते, उसके डबल कॉइन हो रहे थे ना, देखो डबल हो रहे थे ना कॉइन, तो सौ कॉइन हो जाते। क्लियर? बताओ कोई इसके अंदर डाउट आ रहा हो? डन? हाँ जी, तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों को रेशियो के जो मैंने क्वेश्चंस कराए हैं आपको इजीली समझ आ गए, ठीक है। इसी तरह से बहुत कॉन्सेप्ट्स हैं रेशियो के। अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ जी हमारा कंसेप्ट क्लियर है, देन है वेल एंड गुड, अदरवाइज आप क्या सक-, कर सकते हो, सिर्फ माइक्रो कोर्स ले सकते हो रेशियो का, रेशियो का माइक्रो कोर्स ले सकते हो। इसी तरह से डिस्क्रिप्शन में बेटा जो हमने टॉपिक दिखाया, दिस इज माइक्रो कोर्सेज, क्या वर्ड यूज किया है उसके लिए? कीवर्ड है माइक्रो कोर्सेज। डिस्क्रिप्शन में माइक्रो कोर्स का लिंक अवेलेबल। जब आप माइक्रो कोर्स में जाओगे तो CSAT के जितने भी माइक्रो कोर्सेज है, quantitative aptitude, logical reasoning, English, सभी माइक्रो कोर्स आप लोगों को अवेलेबल हो जाएंगे। वहाँ से जो टॉपिक आपका क्लियर नहीं है आप सिर्फ उस टॉपिक को भी ले सकते हो। मैं ये नहीं कह रही कि पूरा कंप्लीट कोर्स लो, बट जो टॉपिक क्लियर नहीं है वो एक एक अपने टॉपिक क्लियर कर लो। अगर आपको प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस की जरूरत है, अगर आप कहते हो कि नहीं टॉपिक कंसेप्ट तो मेरा क्लियर है बट मेरे को प्रैक्टिस क्वेश्चंस की जरूरत है कि रेशियो के ऊपर जितने भी क्वेश्चंस हैं उसकी मैं अच्छे से प्रैक्टिस कर लूँ, तो प्रैक्टिस क्वेश्चन भी अवेलेबल है, तो विद कंप्लीट सॉल्यूशन। तो उसके लिए भी आपको कहाँ पे जाना पड़ेगा, माइक्रो कोर्सेज पे जाना पड़ेगा। Okay so students, it was all for today. अगर आपको लगता है कि कुछ समझ आया, कुछ समझ आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में, लाइक और शेयर जरूर करेंगे। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करेंगे तो आपको सभी नोटिफिकेशन, जितनी भी नोटिफिकेशन है वो सभी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। ओके सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.